नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel study IQ plus में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो है Rajasthan Pharmacist Exam 2018 MCQ 4। इससे पहले अपन तीन एमसीक्यू डिस्कस कर चुके हैं। चलिए शुरुआत करते हैं एमसीक्यू 4 की। In rheumatic arthritis use the following element. Rheumatic arthritis जिसको अपन गठिया बोलते हैं, गठिया बाण बोलते हैं जिसको, उसके अंदर अपन कौन सा एलिमेंट काम में लेते हैं? तो उसके अंदर अपन काम में लेते हैं gold element. Option B is the right answer. अब देखिए बात करते हैं रूमेटॉइड अर्थराइटिस की। This an autoimmune disease that can cause joint pain and damage throughout your body. ये अपने क्या करता है, जो अपने जॉइंट्स हैं उनको डैमेज कर देता है अपनी बॉडी में। सिम्टम क्या क्या है? Joint pain, joint swelling, joint stiffness, loss of joint function and deformities, ये इसके सिम्टम्स हैं। अब इससे बचाव क्या है, अपन इसको बचाव का तरीका क्या है? देखिए थेरेपीज क्या क्या कर सकते हैं, hydrotherapy, stretching, massage and acupuncture. Self care में देखते हैं अपन physical exercise, weight loss, yoga, heating pad, ice pack and cold compress. Surgery, hip replacement, knee replacement and joint replacement. अपन इसमें सर्जरी करते हैं। मेडिसिन देखिए कौन कौन सी, non steroidal anti inflammatory drug, steroid, analgesic, narcotic और इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग हैं, वो अपन इसके अंदर काम में लेते हैं। लार्जेस्ट हॉस्पिटल मीन्स, बड़ा हॉस्पिटल का मतलब क्या होता है? 100 बेड वाला, 300 बेड, 500 बेड या फिर 1000 से ज़्यादा बेड। तो राइट आंसर आपका कौन सा होगा? Option D, more than 1000 bed. PHC pharmacist requirement. PHC जो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र होते हैं उनको पीएचसी बोलते हैं, प्राइमरी हेल्थ केयर। वहाँ पे Pharmacist की रिक्वायरमेंट कितनी होती है? तो 3, 2, 1 या 5। तो पीएचसी के ऊपर एक Pharmacist की रिक्वायरमेंट होती है। अब देखिए Pharmacist की बात करें अपन, अगर मान लीजिए बेड की बात करें, अगर 50 बेड का हॉस्पिटल है तो वहाँ पे 3 Pharmacist की ज़रूरत होती है। अगर 100 बेड का हॉस्पिटल है तो वहाँ पे 5 Pharmacist की ज़रूरत होती है। 200 बेड का है तो वहाँ पे 8 इसके अलावा अगर 300 बेड का हॉस्पिटल है तो वहाँ पे अपने को 10 Pharmacist की ज़रूरत होती है, और अगर 500 है, बेड 500 है, तो वहाँ अपने को 15 Pharmacist की ज़रूरत होती है। तो एग्जाम में ये भी याद रखना, 50, 100, 200, 300 और 500। Next point, cyclopropane is a, cyclopropane क्या है? Local anaesthetic, general anaesthetic, antioxidant and antibiotic. Right option option B, it is a general anaesthetic. अब देखिए, देखिए एनेस्थीसिया क्या होती है। जब भी मान लीजिए कोई ऑपरेशन करना होता है या कोई सर्जरी करते हैं तो व्यक्ति को एनेस्थाइज किया जाता है, मतलब उस हिस्से को सुन किया जाता है। दो टाइप का होता है, एक तो लोकल एनेस्थीसिया होता है, एक जनरल एनेस्थीसिया होता है। लोकल तो मान लीजिए सपोज कीजिए अपने को जैसे दांत का दर्द है, दांत दिखाना है या फिर किसी अंगुली में या कुछ छोटी जगह दिक्कत है तो पर्टिकुलर उस जगह को एनेस्थीसिया किया जाता है। और मान लीजिए अपने को बड़ी जैसे हार्ट सर्जरी है तो अपनी पूरी बॉडी को एनेस्थीसिया दिया जाता है। General anaesthesia normally administrated intravenously और by inhalation by a specially doctor. देखिए एनेस्थीसिया देने के लिए भी एक डॉक्टर आता है स्पेशल, ऐसा नहीं कि हर कोई डॉक्टर आपको एनेस्थीसिया दे देगा। Called an anaesthetic who also monitor the patient's vital things. वो क्या करता है, जो पेशेंट है उसकी कंडीशन देखता है, ब्रीथिंग सांस सही ले रहा है, उसकी हार्ट रेट सही है या ज़्यादा कम, ब्लड प्रेशर कैसा है, उसका टेम्परेचर कैसा है ड्यूरिंग द प्रोसीजर। ये सारे प्रोसीजर होने के बाद में ही वो एनेस्थीसिया देता है। देखिए कौन कौन सी अपन बात करते हैं एनेस्थीसिया में, बार्बिचुरेट्स, एमोबार्बिटोल जिसका ट्रेड नेम क्या है एमाइटिल, मेथोक्सिटेल, ट्रेड नेम इसका क्या है ब्रीविटाल एंड थाइमालाई, सूरिटाल इसका ट्रेड नेम है। इसके अलावा बेंजोडाइजेपिन्स जिसमें डाइजापाम, लोरेंजापाम, मिडाजोलम, इटोमिडेट, केटामाइन और propofol. Cyclopropane also called trimethylene, इसको अपन ट्राईमेथाइलिन भी बोलते हैं। Induction of an emergence from cyclopropane anaesthesia are usually rapid and smooth. Next question, tea leaves and coffee contain, चाय की पत्तियां और कॉफी में होता है निकोटीन, टेनिन, मैलिक और कोकिन। चाय की पत्तियों में साढ़े तीन प्रतिशत कैफीन होता है, जबकि कॉफ़ी के अंदर एक पॉइंट एक से दो पॉइंट दो कैफीन पाया जाता है। इसी कैफीन की वजह से हमें इंस्टेंटली एनर्जी मिल जाती है। In the following antidote use in cyanide poisoning, कौन सा एंटीडोट है जो कि साइनाइड की पॉइजनिंग में काम में आता है? पॉइजनिंग मतलब किसी चीज़ का जहर फैल जाना। Potassium nitrate, sodium thiosulphate, sodium bicarbonate, sodium chloride. Right answer कौन सा है? Option B, sodium thiosulphate.
देखिए, cyanide is one of the most famous poison. Cyanide है वो सबसे फेमस पॉइजन था। कहते हैं इसका जो जिस वैज्ञानिक ने इसको बनाया था वो भी आज तक इसका टेस्ट नहीं बता पाया। For example, it is found in many safe to eat plant foods including almonds, lima beans, soya and spinach. Deadly forms of cyanide include, देखिए कौन कौन से टाइप के हैं, sodium cyanide, potassium cyanide, hydrogen cyanide और cyanogen chloride. Potassium nitrate is the inorganic compound with the chemical formula KNO2, potassium nitrate, used in the manufacturing of heat transfer salt at foods, food additive E249. It is a preservative similar to sodium nitrate. Sodium thiosulfate, इसको also split sodium thiosulfate भी बोलते हैं and used as a medication to treat cyanide poisoning. Sodium bicarbonate is an antacid used to relieve heartburn and acid indigestion. मतलब जैसे अपने हार्ट में अगर जलन की कंडीशन होती है तो अपन sodium bicarbonate, sodium bicarbonate to make your blood और urine less acidic in certain condition. Sodium chloride is the chemical name और साल्ट। सोडियम क्लोराइड का जो केमिकल नाम है वो है नमक। An electrolyte that regulate the amount of water in your body. अपने बॉडी में जो वाटर है उसका अमाउंट है उसको रेगुलर करता है। Play a part in nerve impulse and muscle contraction. Used to treat or prevent sodium loss caused by dehydration, excessive sweating or other. Next question. Use of tetracycline during pregnancy avoid due to affect the bone growth of the fetus, it is teratogenic, cause abortion, affect the growth of limb. Option B, it is a teratogenic. देखिए, when used during tooth development, second half of pregnancy, tetracycline may cause permanent yellow grey brown discoloration of the teeth and enamel hypoplasia. ये क्या करते हैं, दांतों को पीला कर देते हैं। A doctor write the prescription to the patient according to Drug and Cosmetic Act, the drug in which schedule. जो डॉक्टर है जो प्रिस्क्रिप्शन लिखता है वो ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के अनुसार कौन से शेड्यूल के अंतर्गत लिखता है? Schedule X, schedule H, schedule V and schedule G. Right answer option B, schedule.
देखिए शेड्यूल्स की बात करते हैं। शेड्यूल एक्स क्या है? All the regulation of schedule H apply, इसमें शेड्यूल एच के जो रेगुलेशन अप्लाई होते हैं। The retailer must keep a copy of the prescription for two year. Retailer को प्रिस्क्रिप्शन की कॉपी दो साल रखनी पड़ेगी। The drug must be kept under lock and key, जो ड्रग है उसको ताले के अंदर बंद रखना पड़ेगा। एज लाइक एग्जाम्पल की बात करते हैं, सिकोबार्बिटेल और glutethimide. Schedule H, the drug label must display the text R X and schedule H drug. Warning की बात करें, to be sold by retail on the prescription of a registered medical practitioner only prominently. It can only be supplied to licensed parties. इसके अलावा it can not be sold without a prescription and only the amount specific in the prescription should be sold. The time and date of prescription must be noted, note की जाती है। Example, androgenic, anabolic, oestrogenic and progestational. Alprazolam जो नींद की दवाई आती है, hepatitis B vaccine, ibuprofen and vaso. V की बात करें तो contain standard for drug patient. Schedule G, most of these drugs are hormonal preparation. The drug label must display the text caution it is dangerous to take the this prescription except under medical supervision. मतलब ये दवाई आप अच्छी तरह पूछ के, जो मेडिकल सुपरविजन है उससे पूछ के आप दवाई लीजिए, अपने आप मत लीजिए। Testolactone, hydroxyurea, carbutamide and primidone. Simethicone is a, simethicone क्या है? Antidiarrhoeal, antispasmodic, antifoaming, antibacterial. Right answer option C, anti. देखिए simethicone is an over the counter, एक ओटीसी ड्रग है। The treat symptom of gas which may include painful pressure, fullness and bloating. Simethicone जिसे अपन सिमिथकॉन भी कहते हैं, एक एंटीफॉर्मिक एजेंट भी है। उपयोग अत्यधिक गैस के कारण होने वाली सूजन, बेचैनी या दर्द को कम करने के लिए काम में लिया जाता है। Antidiarrheals are the name given to certain type of medicine that stop or slow diarrhoea. Antidiarrheals only relieve the symptom of diarrhoea, जो डायरिया उसके सिम्टम को रिलीव करते हैं। एंटीस्पास्मोडिक्स का उपयोग करते हैं मांसपेशियों में छूट के लिए। मोस्टली जो अपना गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल पार्ट हैं उन अंगों में इसका यूज ज़्यादा किया जाता है। जैसे पेट दर्द होता है तो एंटीस्पास्मोडिक का टेबलेट दी जाती है। पेट, आंत या मूत्राशय की जो ऐंठन है या उसमें जो क्रैम्प्स आते हैं उसको रोकने के लिए डाइसाइक्लोमाइन और हायोसाइमाइन दोनों अपने एंटीकोलिनर्जिक के कारण एंटीस्पास्मोडिक।
Drug of choice and diarrhoea is, diarrhoea में ड्रग ऑफ चॉइस कौन सी होती है? Metoclopramide, cefixime, levofloxacin, loperamide. Option D loperamide is the. देखिए diarrhoea is loose watery stool, जिसको bowel movement. If you have loose stool 3 or more time in one day, अगर आप एक दिन में 3 और 4 बार मतलब अगर आप टॉयलेट जाते हो तो उस कंडीशन को अपन डायरिया बोलते हैं या दस्त लगना बोलते हैं। Acute diarrhoea is diarrhoea that least a short time. Loperamide, इसका ब्रांड नेम कौन सा है? Imodium is a medication used to decrease the frequency of diarrhea. It is often used for this purpose in gastroenteritis, inflammatory bowel disease and short bowel syndrome. Next, metoclopramide used to relieve heartburn and speed the healing of ulcer and sores in the esophagus. In people who have gastroesophageal reflux disease GERD. Cefixime, brand name क्या है? Suprax, is an antibiotic medication used to treat a number of bacterial infection. Infection include otitis media, strep throat, pneumonia, urinary tract infection, gonorrhea and Lyme disease. Levofloxacin, Levaquin एक एंटीबायोटिक है, used to treat sinusitis, pneumonia, H. pylori, UTI infection, chronic prostatitis and some type of gastroenteritis. आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप लिख के जरूर बताइए। Thank you, have a nice day.